दोस्तों, आज हम कंपेयर करेंगे मोटो g85 को मोटो g45 से। भाई देखो, दोनों ही 15,000 के अराउंड मिलता है। मोटो g85 16-17 हजार में मिल रहा है, बट लॉन्च इसका भाई 15,000 के प्राइस पे ही हुआ था। एंड moto g45 भाई 15,000 के अंदर मिल रहा है ऑफर्स वगैरह लगा के। तो यार बहुत अच्छा डील है, बट तुम्हें इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए डिटेल में बात करेंगे। बाकी moto g85 का अगर तुम्हें लॉन्ग टर्म रिव्यू देखना है, कंपैरिजन देखना है, मेरे चैनल पे आ गया, जाके चेकआउट कर लो। बट यार इस वीडियो में हम बात करेंगे इन दोनों फोन के बारे में, इन दोनों में से कौन सा वर्थ इट रहेगा तुम्हारे लिए। तो वीडियो शुरू करते हैं। एंड भाई सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड के। देखो यार सिंपल सी चीज है, पीछे तो वैसे वीगन लेदर है एंड ना मुझे moto g85 का वीगन लेदर की क्वालिटी थोड़ी ज्यादा बेटर लगी है। ऑफकोर्स ये थोड़ा सस्ता है तो यहाँ पे ऑब्वियस सी चीज है, बट भाई इसकी भी क्वालिटी अच्छी है। वीगन लेदर ना वैसे हमेशा अच्छा ही लगता है, क्वालिटी मतलब थोड़ी ऊपर नीचे होती है बट फील वाइज अच्छा लगता है। हाँ, बट फील वाइज जो बाकी प्रीमियमनेस है ना वो g85 में देखने को मिलेगा, प्लस ज्यादा कॉम्पैक्ट भी, क्योंकि ये कर्व डिस्प्ले के साथ आता है तो थोड़ा सा ज्यादा कॉम्पैक्ट भी लगता है। एंड moto g85 थोड़ा सा मोटा भी है एंड थोड़ा बॉक्सी डिजाइन तो लगता है। बाकी IP52 के साथ आता है moto g45 and IP52 के साथ आता है moto g85। And भाई मुझे दोनों की हैप्टिक्स ना मतलब प्राइस के हिसाब से सही लगी है, दोनों की मतलब मैं कह सकता हूँ कि सेम ही है। ऑल्सो गाइस यहाँ पे स्पीकर भाई दोनों में डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट करता है, डुअल स्पीकर है। एंड मोटो की मुझे जो moto g85 है इसकी स्पीकर की क्वालिटी मुझे थोड़ी ज्यादा बेटर लगी है। बेस एक्चुअली मुझे थोड़ा सा ज्यादा बेटर लगा है moto g85 का, एंड लाउडनेस भी मुझे थोड़ी अच्छी लगी है। वेरस moto g45 में गाइस ऐसा बिल्कुल नहीं है कि स्पीकर की क्वालिटी खराब है, ये भी डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ आता है एंड डॉल्बी एटमॉस ये भी सपोर्ट करता है, तो भाई स्पीकर की क्वालिटी इसकी भी अच्छी है। बट जो ज्यादा इमर्सिव एक्सपीरियंस है ना, क्योंकि moto g85 में कर्व डिस्प्ले है एंड स्पीकर में थोड़ा सा बेस वगैरह ज्यादा है, तो ज्यादा इमर्सिव एक्सपीरियंस तुम्हें moto g85 ला कर देता है। बाकी यार देखो g85 में 12 5G बैंड्स है एंड g45 में 13 5G बैंड्स है। बाकी नेटवर्क में मुझे दोनों में ही प्रॉब्लम नहीं हुई। अच्छा वैसे तो दोनों में फिंगरप्रिंट स्कैनर है, but in display fingerprint scanner तुम्हें moto g85 में देखने को मिलता है एंड साइड माउंटेड g45 में है। एंड एक चीज और है, जब लॉक बटन तुम प्रेस करते हो, इसे लॉक करते हो ना, तो एक सेकंड बाद डिस्प्ले बंद होता है, तो ये एक चीज थोड़ी अनोइंग लग सकती है। तो यार अब बात करते हैं इन दोनों की परफॉर्मेंस की। यहाँ पे I know बहुत लोग इंटरेस्टेड हो गए क्योंकि भाई दोनों में ही सिमिलर चिपसेट देखने को मिलता है। moto g85 में भी स्नैपड्रैगन 6s जेन 3 का चिपसेट है जिसमें तुम्हें 4.7 लाख के अराउंड अंटुटु स्कोर आती है। एंड moto g45 में भी स्नैपड्रैगन 6s जेन 3 ही है जिसकी अंटुटु स्कोर अगेन 4.7 4.8 लाख के अराउंड आती है। दोनों में ही LPDDR4X RAM है, UFS 2.2 देखने को मिलता है। हाँ डिफरेंस यहाँ पे ये है कि moto g85 में तुम्हें 24 जीबी तक का रैम बूस्ट देखने को मिलता है एंड 16 जीबी का रैम बूस्ट तुम्हें g45 में देखने को मिलेगा। बट यार परफॉर्मेंस की बात करते हैं, देखो यार दोनों ना गेमिंग फोन तो नहीं है, इतना तो तुम्हें अब तक पता चल गया होगा, बट तुम दोनों में ही ना कैजुअल गेमिंग कर सकते हो। एंड मुझे दोनों में ही मतलब परफॉर्मेंस बहुत हद तक सिमिलर लगी है। हाँ g85 की मैं बोलना चाहूंगा कि मुझे परफॉर्मेंस थोड़ी बेटर लगी है मे बी इसका यूआई वगैरह के कारण हो रहा हो। बट ओवरऑल भाई मतलब परफॉर्मेंस दोनों की काफी सिमिलर है, दोनों में तुम कैजुअल सी गेमिंग कर सकते हो, हैवी गेमिंग नहीं कर सकते हो। हाँ, डे टू डे लाइफ में यूज की बात करूँ तो मुझे रैम मैनेजमेंट ज्यादा बेटर Moto g85 का लगा है। G45 का भी अच्छा है, बट कभी-कभी जो है ऐप्स रिफ्रेश हो जा रहे थे, बट ओवरऑल मुझे दोनों में यूज करने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। हालांकि देखो यार G45 में ना मोटो का हेलो यूआई न्यू वाला देखने को नहीं मिलता है, माई यूएक्स देखने को मिलता है। एंड ये मैं कह सकता हूँ भाई ड्रॉबैक है, मतलब न्यू जो यूआई है उसमें फीचर्स है एंड थोड़ा न्यू लुक है, तो G85 में तुम्हें वो चीज़ देखने को मिलेगी, बट Moto g45 में वो चीज़ नहीं है। प्लस मैं सॉफ्टवेयर अपडेट की बात करूं तो भाई वन प्लस थ्री ईयर का सॉफ्टवेयर अपडेट Moto g45 ला कर देता है and G85 two plus three year का सॉफ्टवेयर अपडेट ला कर देता है भाई लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली यहाँ पे तुम्हें Moto g85 ज्यादा बेटर लगेगा। अच्छा एक चीज और है, G45 का अगर आठ जीबी वाला वेरिएंट लोगे ना तभी स्मार्ट कनेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, बट G85 में ऐसी कोई बंदिश नहीं है, तो तुम कोई भी लोगे फीचर्स वगैरह देखने को मिलते हैं सारे G85 में। तो ऑल इन ऑल बताऊं तो भाई देखो सॉफ्टवेयर वाइज भी ना मुझे G85 थोड़ा ज्यादा बेटर लगा है। हालांकि देखो ऐसा नहीं है कि G45 का सॉफ्टवेयर खराब है, बट भाई इसमें ना ब्लोटवेयर तो नहीं है, बट थोड़ा एड वगैरह नोटिफिकेशन वगैरह आता है, जैसे लॉक स्क्रीन में वो जो ग्लांस वाला ऑप्शन रहता है वो रहता है, हालांकि तुम उसे बंद कर सकते हो, बट वो सब देखने को मिलता है। ओके तो यार अब बात करते हैं कैमरा की। देखो Moto g85 में तुम्हें 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर देखने को मिलता है विद OIS, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है, 1080p में वीडियो रिकॉर्डिंग होती है। एंड मैं सेल्फी की बात करूं तो भाई 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, बट G45 में तुम्हें 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, OIS नहीं आता है, एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है, एंड इसमें भी 1080p में ही वीडियो रिकॉर्ड होती है, बट फ्रंट में हाँ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। तो मैं यार फोटोज की बात करूं तो यार यहाँ पे तुम्हें क्लियरली दिखेगा जो Moto g45 है ना थोड़ा फेड कर रहा है एंड कॉन्ट्रास्टी रख रहा है G85, एंड थोड़ा सा जो डेप्थ होता है ना, जो डिटेल्स होती है ना, वो यहाँ पे तुम्हें G85 में दिखेगी। हालांकि G45 का भी यार फोटोज काफी अच्छा है, बट थोड़ा सा डल लग रहा है, मतलब जो ब्राइटनेस होती है ना वो कहीं ना कहीं मुझे कम लग रही है। इवन जो डेप्थ फील है ना वो मुझे G85 का अच्छा लगा, इवन फ्रंट कैमरा में भी थोड़ा सा ज्यादा ब्राइट कर रहा है G45। एंड यहाँ पे पोर्ट्रेट में तुम देख लो थोड़ा सा मतलब क्रॉप्ड है G45 का, एंड डेप्थ जो है ना वहां पे G85 में पता चल रही है डेफिनेटली। बाकी ओवरऑल यार G45 का भी फोटोज काफी अच्छा है, यहाँ पे तुम देख सकते हो कलर्स वगैरह काफी अच्छे हैं। सैचुरेटेड तो खैर दोनों ही रखता है, बट कॉन्ट्रास्ट थोड़ा सा G45 का ज्यादा है पोर्ट्रेट मोड में भी। प्लस यहाँ पे आप डायनेमिक रेंज देखोगे तो G45 का ज्यादा बेटर है। एंड यहाँ पे मैक्रो शॉट तो मतलब ठीक है, दोनों का ओके ओके सा है, बट यार देखो यहाँ पे ना अल्ट्रा वाइड है या जूम होता है ना वो तुम्हारा G45 में नहीं होता, वो G85 में होता है, तो ये ध्यान रखना। एंड अगर मैं बात करूं बैटरी की, भाई दोनों में ही पांच हजार एमएच की बैटरी देखने को मिलती है। हालांकि ज्यादा स्लिम तुम्हें Moto g85 लगेगा डेफिनेटली, बट बैटरी बैकअप दोनों की काफी सिमिलर है, यहाँ पे बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। हाँ डिफरेंस एक जगह है कि भाई Moto g85 में तुम्हें 33 वॉट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है एंड Moto g45 में तुम्हें 20 वॉट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है। यहाँ पे डिफरेंस आएगी।
और यार अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो Moto G45 में 6.5 इंच का HD plus display देखने को मिलता है, गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन है एंड 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले है। वहीं पे मैं Moto G85 की बात करूं तो यहाँ पे 6.7 इंचेस का POLED display देखने को मिलता है, 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले है, 1600 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है। बट हाँ, HDR support नहीं करता है, यूट्यूब वगैरह में तुम देख लो। बट भाई देखो ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी डेफिनेटली तुम्हें यहाँ पे Moto G85 की ज्यादा बेटर लगेगी, ज्यादा इमर्सिवनेस ना, क्योंकि कर्व डिस्प्ले तो Moto G85 का लगेगा। इवन कलर्स वगैरह की भी बात करूँ ना तो कलर्स में Moto G85 का कलर्स भाई फार फार बेटर है Moto G45 से, एंड स्मूथनेस वगैरह भी Moto G85 की ही ज्यादा बेटर है। तो देखो यार यहाँ पे ना तुम्हें क्लियर विनर दिख रहा होगा कि G85 है, बट ऐसा नहीं है भाई। देखो G85 ना तुम्हें सोलह हजार, सत्रह हजार, अठारह अठारह हजार का मिल रहा है, एंड G45 भाई देखो उन लोगों के लिए जिनको ना ज्यादा तामझाम नहीं करना है, एंड क्योंकि देखो कर्व डिस्प्ले गिरता है तो टूट जाता है, बट क्योंकि ये बॉक्सी डिजाइन है, फ्लैट डिस्प्ले के साथ आता है, तो ये ना गिरेगा तो टूटेगा नहीं, ये एक चीज है। तो भाई देखो ज्यादा अगर तुम्हें तामझाम नहीं करना, अगर खासकर तुम्हें अपने पेरेंट्स को देना है जो ज्यादा यूज नहीं करते, व्हाट्सएप चलाएंगे, ज्यादा से ज्यादा Instagram चलाएंगे एंड कॉलिंग वगैरह करेंगे, तो डेफिनेटली G45 को तुम कंसिडर कर सकते हो। अच्छा तुम्हारा बजट एकदम ही टाइट है, पंद्रह हजार का है, तब भी तुम G45 को कंसिडर कर सकते हो भाई। अच्छा फोन है, जिस प्राइस पे ये आ रहा है, 5G दे रखा है, कैमरा डिसेंट सा है, परफॉर्मेंस तुम कैजुअल गेमिंग कर लोगे तो ये काफी अच्छा ऑप्शन है। बट भाई देखो अगर तुम्हारा बजट सोलह सत्रह हजार तक जाता है ना तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा G45, उसके जगह पे तुम G85 को कंसिडर कर सकते हो भाई। स्टाइलिश डिजाइन है, कर्व डिस्प्ले है एंड आजकल के लोगों को कर्व डिस्प्ले ज्यादा पसंद आ रहा है। कैमरा डेफिनेटली बेटर है G45 से एंड परफॉर्मेंस में तो मतलब ये भी भाई कैजुअल सी गेमिंग ही करेगा। तो देखो यार यही फाइनल वर्डिक्ट था। तुम बताओ तुम किस टीम में हो, G45 के या G85 के, कमेंट बॉक्स में। बाकी दोनों का ही बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जाके चेकआउट कर लेना। वीडियो यहाँ तक देख लिया, अच्छा लगा लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो। मिलते हैं अगले वीडियो में।